अगर आप भी इगनु में पहली बार एक्जाम देने वाले हो तो आज की वीड़ो आप ही के लिए है इस पीड़ों हम बात करेंगे फ़र्स टाइम एक्जाम एन इगनु पांच ऐसी पॉइंट जो आपको जान लेने हैं इगनु के एक्जाम में अपयर होने से पहले अगर आपको एक भी पॉइंट नहीं पता होता है या फिर आप किसी पॉइंट में लेक कर जाते हैं तो कहिन अग आपकी प्रोल्म वास कते है या फिर आपका एक्जाम हो सकता है कैंसल वेल आज की स्पीड में point to point बात कहने वाले हूं सभी points पर आपको detail में बताऊंगा ताकि आप लोग examination को अच्छे डंक से दे पाए और एक अच्छे score भी create कर पाए सो इस पीड को end तक चरूर देखें साथी चनल वाग पहली बार आई हो make sure आप चैनल को शरूर से सबस्क्राइब करें पहले इकन दबाने तक लेटेश वेड अपटेट आपको सबसे पहले मिलती रहे आई इस्ट्रेंट बात करते हैं एगनू के जून 2023 स्टमड एक्जाम के बारे में जो कि आप लोग पहली बार एक्जाम दे रहे हो तो कुछ ऐसे पॉइंट में आपको बता दू फर्स्ट पॉइंट जो हमारा सबसे इंपोर्डेंट है वो है एड्मिट कार्ट के बारे में देखिए आप मेंसे बहुत सारे ऐसे इस्ट्रेंट होगे जिन्होंने अल्रेड डाउनलोड कर लिया होगा लेकिन कई बार इस्ट्रेंट पूछते हैं कि सर एड्मिट कार्ड कब आएगा देखिए अल्रेडी एड्मिट कार्ड आपको बहुत पहले ही रिलीस हो चुका है जिन भी इस्ट्रेंट ने डाउनलोड नहीं कि अभी आप डाउनलोड कर लो अभी इंपोर्डेंट क्यों है पैसे तो बहुत सारे इस्ट्रेंट कर चुकेंगे लेकिन आपको दुबाय से डाउनलोड करना है वो क्यों करना है उसका रीजन समझ लो देखो एगनू में क्या होता है कि एडमेट कार्ट से ही आपको पता लगता है कि भाई आपका जो एग्जाम सेंटर है वो क्या है फाइनल डेट सीट क्या है ये सभी चीने आपको पता लगती है 30 मई 2023 एग्जाम से ठीक दो दिन पहले की अपडेट है एगनू ने exam center ही change कर दिया समयदो अब जिन student ने एक हफते पहले अपनी halt kit निकलवाई थी print out या फिर उन्होंने एक हफते पहले चेक किया था या दो हफते पहले चेक किया था examinations की halt kit को तो भाई आप लोग problem फ़र सकते हो क्योंकि एगनू ने आज change कर दिया exam से ठीक दो दिन पहले अब आप यहाँ पे देखिए exam center change हुआ जो student पुराने वाले center पहुंच जाएंगे उनका paper तो गया इसलिए आपको halt kit को अभी download कर लेना है और up to date रहना है इस point पे क्योंकि देखिए आने वाले time में हो सकता है exam के बीच में भी आपके center change हो जाएं किसी reason के वज़े से तो आपको up to date रहना है website को visit करते रहना है जो आपकी regional center की है इसके साथ ही आप लोग हमाई different social media follow गलो बहाँ पे जैसी अगर कोई changes होते हैं तो आपको point to point मिल जाएंगे जो आपको update कर दिया जाएगा ताकि आप लोग examination को एकदम chill way में दे पाऊगे तो ये आपके लिए काफी ज़्यादा important है second point में बात करते हैं कि भाई आपको examination में क्या क्या चीज़ें carry करनी है पैसे इसको लेकर तो मैं already separate video बना चुका हूँ उससे आप देख सकते हैं जिसमें detail में बताया है बाकी यहां पर list of items दे रखी है इसके लावा में बात किया है कि आपको क्या क्या carry करना है यहां पर जो बाते हैं वो आपकी ऐसे points हैं जो आपको carry नहीं करने जैसे mobile phone, bluetooth या फिर आपकी smart watches पगेरा या कोई electronic item आपको लेके नहीं जाना है exam hall के अंदर ओकी third point की बात करते हैं यह काफी ज़्यादे important है वाई देखो अगर आप exam दे रहो तो आपको यह पता होना चाहिए कि exam आपका actual में आने के सवाल है यानि कि paper pattern क्या है paper pattern आपको previous year से अच्छा कहीं और पता नहीं जल सकता previous year आप लोग एगनू की main website पर चेक कर सकते हैं एगनू की main website इसके लावा हमारे website पर, telegram channel पर सभी जगा PDF शेयर की हैं वहाँ से भी आप download कर पाएंगे सबसे वेश्ट है एगनू की website पर आपको सभी PDF मिल जाते हैं previous year के इससे आपको पता लएए कि भाई आपका paper actual में कैसा आता है paper में कितने marks का आपका overall paper रहता है structure क्या रहता है, कितने question करने होते है किस पिरकार का blueprint रहता है और paper दोन ही language में है या फिर नहीं तो ये point आपको इस paper से पता लग जाते हैं इसी में एक और point आप सभी को बताना चाओंगो वो है preparation study देखो preparation आपको कैसे करने क्या पढ़ना है इसको लेकर already मैंने videos बनाई हुए उन्हें आप देख लेना जिससे आपको एक सटीक रास्ता पता चलेगा कि भाई actual में exam में पढ़ना क्या है अगर आप assignment पढ़ रो या फिर पूरा मटेल पढ़ रो reference book पढ़ रो उनका actual benefit है क्या वहां से आएगा भी आप इसी लिए मैंने ये videos बनाई है जिसमें बताया है कि भाई आपको पढ़ना क्या है तो आप videos को देख सकते हैं link आपको discussion में डाल दोंगो point number 3 के नाम से अब बात करते हैं point number 4 के बारे में point number 4 काफ़ी important है क्योंगी बहुत सारे spend ये अपनाते हैं कई सारे spend ये तकनीक के बारे सोचते कि भाई cheating कर लेते हैं फररे ले जाते हैं फिर कोई booklet ले जाते हैं या फिर चिट बना के ले जाते हैं क्या ऐसा हो पाएगा क्या exam center पर आप नकल कर पाओगे या फिर नहीं देखो ये इनुमें बहुत ही जादा strict चीजें देखने को मिलती हैं लेकिन यहाँ पर delay भी है कैसे है कि अगर आप exam hall में कुछ भी लेके जा रहे हो तो वहाँ पर आपका UFM लग सकता है भाहिं अगर आप पैसे दे रहे हो तो center वाले आपको सब कुछ alert करा देंगे आप महाँ पर mobile phone भी ले जा सकते हो books भी ले जा सकते हो मतलब समय दो महाँ पर पैसे दे के भी ऐसा कई सारी sentence पर होता है यह already मैं बता चुका हूँ और आने वाली टाइम में प्रूब भी आपके साथ में share करूँगा बाकी आप ऐसे बहुत सारे spend इस बारे में जानते भी है तो यह होगे हमारी four point जो कि UFM के बारे में बताए कि भाई अगर आप cheating करते हुए पकले जाते हो तो आपको पूरा semester laws हो सकता है आपका result टेकले नहीं होगा पूरे semester में ही backlog दे दी जाएगी वहाँ पर लिखा आएगा UFM case अब बाद आती है कि exam दे दी है एक्जाम से पहले दो चीज़ें आपको और पता होने चाहिए एक point है passing marks कि भाई minimum passing marks क्या है जैसे यह paper है आपका 50 marks का paper है तो इसमें कितने marks होंगे अगर हम bachelor degree की बात करें या master degree की बात करें एक particular course wise कितने passing marks होते हैं बैसे 35 and 40% रहता है बागी course wise मैंने इस freedom बता है कितने percent आपको और कितने number किस paper में लाने है पास होने के लिए जरूर से check out करें link आपको discussion मिल जाएगा आगे बात करते हैं एक और point के बारे में result के बारे में result कैसे update होता है कहां पर आपको check करना है तो इसके बारे में बता देते हैं और कव result आता है ये भी जान लीजिए आपके exam चल रहे हैं उसके लगबख 1-1 के बाद में जैसे आपका exam हुआ उसके लगबख 1-1 के बाद update आने start हो जाती है तो आप जो पहली update देखोगे June 2023 टमड exam की बो आपकी July की last week तक या mid July तक आपको देखने को मिल जाएगी चूँगि ऐसा ही इगनू में हर बार देखने को मिलता है आपके 1-1 के बाद में आपके result की update आने start हो जाती है और ऐसा नहीं कि fixed rate में आपकी updates सारी आ जाएगी ये point to point रहता है डेवाइस रहता है कई बार बहुत जाएग टेले होता है अभी जो last term exam होगा है जैसे December 22 term exam उसकी भी result की update अभी recently आई है तो आप लोग समझ लिए कितना टेले भी देखने को मिलता है तो ये थे आपके लिए important point विसे इस तोर पे इन सभी बातों को याद रखना और आपको क्या follow करना है और चिन भी वीडियो के बारे मैंने जिक्र किया है इस वीडियो में सभी का link डिस्क्रिशन में प्रवाइट कर दूँगा जो मटेल के बारे में बता है बागी आज की इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं एक और नी वीडियो में तब क्लिचे हैं हिंडिया वारे बाई दोस्ते